कृतग्य चीटी एक बार एक चीटी तालाब में गिर गई वो डूब रही थी एक कबूत्री ने उसे डूबते हुए देखा तो उसने पेड़ की टहनी से एक पत्ती तोड़ी और उसे चीटी के पास पानी में गिरा दिया चीटी ने थोड़ी सी कोशिश की और पत्ती पर चड़ गई इस तरह पानी में बहते हुए पत्ती पर बैठकर चीटी सकुशल के नारे पहुँच गई इस प्रकार कबूत्री के दयालू व्यवार के कारण चीटी की जान बच गई बहुत दिन बीत गए एक दोपहर चीटी जंगल में भोजन की तलाश में भटक रही थी उसने कबूत्री को पास की जाड़ी में बैठे देखा जैसे ही वो उसे बुलाने लगी उसने एक आदमी को देखा उसके हाथ में बंदूग थी उसने कबूत्री को निशाना बनाया हुआ था चीटी को कबूतरी की जान खत्रे में लगी इसलिए वो तेजी से आदमी के पैर पर चड़ गई और उसे जोर से काट लिया इस से उस आदमी के इतना दर्द हुआ कि उसका निशाना चूक गया और बंदूख हाथ से गिर गई गोली की आवाज से कबूतरी खत्रे को भाप गई और वहां से उड़ गई इस प्रकार कबूतरी की साहता करके चीटी ने अपनी कृतग्यता प्रकट की इस कहानी से हमेश शक्षा मिलती है कि दूसरों के साथ की गई भलाई हमेशा काम आती है